हलो दोस्तों वेल्कम बेक टो माई चैनल तो कैसे हैं आप लोग सब उम्मिद करती का अपलोग जहां के विए बहुत अच्छे होंगे तो अच्छे लिए आप लोग मुझसे पूछते हैं कि दीदी आप क्या फेस पर अप्लाई करती हो अजकर आपका जो फेस इतना ग्लो करत है तो आज में आपके साथ भी मेरा जो सिक्रेटिव वही शेयर करने वाली हूँ तो देखिए सबसे पहले हैं आपको बता दिती हूँ कौन सा पैक या क्या युस करती हो सबसे पहले है ना मैं बताती हूँ यह है ना उप्टन फेस प्लस बोड़ी पैक जो कि यूनिवर्स जासेंस कमपनी का यह बहुत ज़्यादा है और जैसे के आपको पताइई अभी संब सory के लिए घृ कर्थ.. यह पोबह। जादा वहलो हमाला क्यादा हि मेकई तो इसके लिए बोगत जादा होने वाला है हार जाते हैं इसको करने के लिए हमें कोई कार्ण चाहिए ना तो उप्टन से बेश्ट कोई भी फेसपेक नहीं हो सकता है तो यह आपकी जो जैसे कि स़्ळन हो जाता है आपकी स्कीन पर तो वो मतलब कि यह एक और आपकी बोड़ी पर भी पूरे जैसे कि हो ता है जैसे होता है यह नहीं पर हैं ऐसा रहागा सकते हो आपके मेंच के reaches को दूर कर सकते हैं वैसे तो तो दोस्तों यह इस तरीकी के पैकेजिन में आता है और आपके इसको अप्लाई कैसे करना है डाइरेक्ट आप इसमें जो उप्टन बना हुआ आता है या फिर आपको ठीक लगता है तो आप रोज वाटर मिक्स कर सकते हैं जरूद नहीं पड़ेगी बट मैंने आपको बता द तो यहां पर मैं आपको बता देती ही यूनिवर्सल असेंस कंपनी का उप्टा ने जो की फेस प्लस बॉड़ी पर यूज किया जाता है और इसका जो यूज क्या होते है इसके जो हमारे स्कीन होती है जिसे ब्लैक वाइट हो जाती है मतला अनिवन होती तो इसको इवन करता है संटेन हो जाता है तो संटेन को भी हटाता है और आपके स्कीन को इसको लगाने से अपकी स्कीन हेल्दी हो जाती है सौप्ट हो जाती है और में चीज तो यह बहुत अच्छी बात है कि यह आप किसी भी प्रकार के स्कीन सेंसेटी हो ओली हो नॉर्मल हो जाए ड्राय हो तो हर टैक की स्किन पर इसे अप्लाई का सकते बिल्कुल भी साइड इफेक्स नहीं होने वाला है तो आपकी यह उप्टान लगाने से आपके स्किन को लाइटनिंग भी करता है बहुत अच्छा होता है दाग धब्बे होते उसे भी हटाता है तो यह जो है ना जो उप्टान है इसमें किसी भी प्रकर का फ्रेग्नेंस कालर बिल्कुल भी कोई यूज नहीं किया गया है यह एक मतलब नैच्रल तरीके से बना हुआ है और आपकी जो स्किन डैमेज हो जाती की ना उसको हटाता है चैबंने एक केahuया चे पर के लिए भी करता है स्मूद भी बनाता है और शवрий बनाता है और गाहSu फुल सुहागा, एलमेंड ओईल, वालनट, शेल, टर्मरिक, सैंडल, सेफ प्रॉण, रोज वाटर, एलमेंड यह सब को यूज किया गया है, जो कि आपके स्किन के बहुत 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 अच्छा है, और इसमें किसी भी प्रकार का केमिकल यूज नहीं किया गया है, बस यह न कर लिजिए, फेश वास कर लिजिए, उसके बाद आप इसमें से उप्रन निकालिए और अपनी फिंगर से से अपलाई कर लिजिए, और जो भी सेंसेटिव एरिया होता है, हमेरे फेस पर या बोड़ी पर उसे अवाइड करना है, वहाँ पर अपलाई नहीं करना है, और इस स्किन ड्राइ हो गई है, कैसा हो रहा है, क्योंकि फेस पर कम लोग लगाते है, तो हमेरे स्किन को ड्राइ बनाता है, एक डव खिची सी हो जाते है, जो कि अच्छी नहीं होती हमारे स्किन को ड्राइ नहीं बनाता है, तो इसको निकालने से पहले हमें क्या करना है, नॉर्म सकते लिए क्योंकर मैं हम चाहँ केक भी यह में कि यहांना रहा है किसम क्यांए बैट। मैंने बस 2-3 मिल्ट मसाज किया पर मेरा नम बहुत मसाज करने का अबन कर रहा ता से लग रहा था कि जादा देर तक मैं मसाज कर रहा था बहुत अच्छा लग रहा था तो यहां पर मैंने नॉर्मल वोटर से फेस को वाश कर लिया है और आप देख सकते है रिजल्ट आपके स अच्छा फेस्पेक है और आपको रिजल्ट तो दिखी रहा है अगर आप इस फेस्पेक को खरीदना चाहते होंगे ना जिसकी जो लिंक है मैं डिस्कूपिशन बॉक्स में डेड होंगी ता आप महां से जाके ले सकते हैं तो चलिए दोस्तों मेरे पर जो दूसरा प्रोड अफिशल है वैसे तो यह कहिने को बस एक नौर्मल सीरा में सरम इसकी इसको कैसे अप्लाई करना जैसे कि जब हम लोग हैर वाश कर लेते हैं और जब हमारे हैर ड्राय हो जाएंगे अच्छे तरीके से मिसकी बिल्कुल भी गिली नहीं चाहिए अच्छे से हैर ड्राई कर ल और साथी में इसके जो बेनिफिशल है क्या हैल्फ मिलती है इसे अप्लाई करने से हमारे हैर में वह भी शेयर करने वाली हो तो दोस्तों यह है इसकी बोटल तो शाद आपको यहाँ पर देख रहा होगा तो यह सेरम है और जोकि यह प्लास्टिक के प्लास्टिक के तो उपिशल भी होता है ना फुटणे का डर नहीं रहता है तो मुझे पता बहुँआ डर रहता है जैसे कोई काज का घग अर जब रहता है ना उसमें सीराम या फॉर फैसपक यो कुछ भी रहता है तो बहुत डर लगते ऐं क्वूटज़ा है क्योंकि बच्चे होते हैं ना व तो इसको है न मिन्सकी हमें जैसे के हमारे जब hair wash कर लेते हैं ठीक है hair wash करने के बाद अच्छे से dry कर लेना है और फिर इसे अपने हतीली पर ऐसे आपको इसके drop ले लेना है ये देखिए आपकी जो hair की length हो उसके साफ से आपको लेना है तो मेरे जो hair की length आप देख सकते हैं काफी काम है तो इसकी मैंने जैसे के one drop लिए इसको इस तरीके से करना है तो इसको इने इस तरीके से apply करना है आपको scalp पर भी ऐसे apply कर लेना है और आपको यहाँ पर भी length में आपको apply करना है इसके बाद apply करने के बाद आपको normally comb करने है और लेना है तो चले मैं आपको बता देती हूँ कि यह किस किस में मिन्स की health मिलता है इस serum से है तो दोस्तों यह है universal essence company का hair vitalizer serum यह जो oil है यह red onion oil, black sheet oil, system sheet oil और peppermint oil से मिलकर बना हुआ है और इसमें किसे भी प्रकार का chemical नहीं है मिन्स की mindrel oil हो गया, silicon हो गया, perabin हो गया, इस प्रकार की जो भी chemical होते है इसमें use नहीं किया है यह एक प्रकार का आयर्विदिक oil है क्योंकि इसको आयर्विदिक तरीके से बनाया गया है और यह जो oil है आप किसी भी प्रकार के जिसके hair होता है जिसे oily हो गया, dry हो गया, आप सब भी प्रकार के hair पर use कर सकते हैं कोई भी side effect नहीं होगा और यह जो oil है जैसे कि आपके समय के पहले जो hair वो यह होते हैं तो इसको आहने होनीन ही देता है रोगता है अगर आप इसको यूजग मतला होनी नहीं देगा जो आपके hair में डियन्टर्फ हो जाता है hair falls होता है उसको भी रोखता है और आपकी hair growth को बढ़ाता है और वॉल्म को भी बढ़ाता है बहूत अक्रश़ग सबुआ अनियन एक्सट्रैक्ट है और कलंजी ऑईल है स्वेविन ऑईल है कोकोनट ऑईल है सिसम ऑईल है और बुटिवरेटेड है अशेट रिपलमींट और विटामिन ई नैचरल फ्रेग्डेस और नैचरल कला कलारेट मिन्स कि इसमें किसी भी प्रकार का जैसे होता है ना केमिकल वा के में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगे आप वहां से चिक आट कर सकते हैं वहां से आप लिक से पर्चेस कर सकते हैं और प्लीज आप इसे खरीच लीजिए क्योंकि आपको बहुत ज़्यादा मतलब की हेल्फ मिलने वाली है क्योंकि हैर फोर्स डेंडर पर नॉर्म प्रॉब्लम है इसलिए आपको यह हैर सिरम ले लेना चाहिए और साथी में आपको यह फिस्पेक यह ले लेना चाहिए कि यह फिस्पेक बहुत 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 अच्छा है चाहता आप अगर आप किसी को गिफ्ट करना चाहते हो अभी तो किसी की शादी होई होगे आप गि भी रहे दो कि लगा सकती है उनकी जो स्कीन ना बोहत ज्यादा स्टाहर कि अजितों ब्सक्राइब करतर है और किसके बीया इसी जादी होने वाली है तो आप इीवालयों कborg धरिस सकती हो आप happiness पर लगई है हेम्पर लगई है नेक